हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल के सभी वीडियोस को मिस किए बिना देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाइए।
सुंदर जो चाहता था वही हुआ। वो गुड़िया उसके पास आ गया। दोनों दोस्त बन गए। गुड़िया की विशेषता और उसके करतूत देखकर सुंदर बहुत खुश होने लगा। एक दिन सुंदर अपने घर के सामने खेल रहा था। दो कुत्ते उस तरफ आए। पहले सुंदर उन्हें देखकर नहीं डरा और खेलता रहा। दोनों कुत्ते एक दूसरे पर चिल्लाते हुए सुंदर की ओर भागे। सुंदर बहुत डर गया।
बाप रे, कुत्ते मेरे ऊपर आ रहे हैं।
दौड़ते हुए घर के अंदर चला गया।
क्या हुआ सुंदर, इतना डर क्यों रहे हो? कुछ हुआ क्या?
कुत्ते, बाहर कुत्ते भौंकते दौड़ते हुआ मेरे ओर आ रहे हैं। मुझे बहुत डर लगा कि वो मुझे काट लेंगे, इसलिए दौड़कर अंदर आ गया।
तुम डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मेरे साथ आओ।
मैं नहीं आऊंगा, अगर वो मेरे को कुछ करेंगे तो।
<laughs> वो तुम्हें कुछ नहीं करेंगे, मैं तुम्हारे साथ हूँ ना, हिम्मत से रहो।
गुड़िया और सुंदर दोनों बाहर आए। घर के सामने दो कुत्ते चिल्लाते हुए दिखाई दिए। गुड़िया ने अपने हाथों से कुछ शक्ति का प्रयोग किया। वो चमकते हुए उन कुत्तों पर पड़ी। बस दोनों कुत्तों ने भौंकना बंद कर दिया और कराते हुए वहां से चले गए।
<laughs>
वाह, बहुत अच्छे, उन्हें कैसे भेज दिए?
यही मेरी खासियत है, मैंने अपनी शक्ति का प्रयोग किया, बस वो डरकर भाग गए।
<laughs> अच्छा है, वो तो ठीक है। मैंने तुम्हारा कोई नाम रखने को सोचा है।
मेरा नाम? क्या नाम?
क्या नाम रखें? है kittu, kittu करके रखूं?
kittu? अच्छा है, नाम बहुत अच्छा है। तो आज से तुम मुझे kittu करके बुलाओगे?
हाँ kittu.
ठीक है सुंदर,
kittu, kittu मुझे आइसक्रीम चाहिए, लाकर दो ना।
गुड़िया ने पहले नारियल की पानी लाकर दिया।
ये क्यों kittu, मुझे आइसक्रीम चाहिए।
इस बार गुड़िया ने केले लाकर दिया।
केले नहीं kittu, मैंने आइसक्रीम कहा था।
उसने हर तरह के फल लाए, लेकिन आइसक्रीम नहीं लाया। सुंदर को गुस्सा आ गया।
मैंने आइसक्रीम मांगा और तुम ये सब लेकर क्यों आ रहे हो?
ये सब मैं तुम्हारे अच्छे के लिए ही ला रहा हूँ। तुम मेरे दोस्त हो ना, आइसक्रीम खाने से सेहत खराब हो जाता है। ये फल सेहत के लिए अच्छे हैं, इसलिए लेकर आया हूँ।
हो ऐसा, मेरे अच्छे के लिए हो, मेरे सेहत के लिए इतना सोच रहे हो। अब मैं आइसक्रीम नहीं खाऊंगा,
इस तरह मेरी बात सुनोगे तो मैं तुम्हारे लिए बहुत कुछ लाऊंगा।
ठीक है kittu, वो ठीक है, लेकिन तुमने किसने बनाया है?
<laughs> हमें कोई नहीं बना था, हमारा एक जाति है, मेरे जैसे और बहुत सारे हैं, वो सब तुम्हें बाद में बताऊंगा।
तुम्हें किसी ने नहीं बनाया? तुम्हारे तरह और हैं, वो कहाँ हैं?
इस गांव से दूर एक पहाड़ी पर हम रहते हैं।
तुम यहाँ तक कैसे पहुँचे?
मैं कुछ कारणवश यहाँ आया हूँ। अचानक इस खलील के पल्ले पड़ गया।
ऐसा, तुम्हारे शक्तियों को देखकर मुझे शक हुआ था। मामूली गुड़ियों में ऐसे शक्ति कहाँ होते हैं?
तुम्हारा शक सही है। चलो मैं तुम्हें अपने निवास पे ले चलता हूँ, चलोगे?
आऊंगा, लेकिन शायद माँ घबराएंगी।
कोई डरने की बात नहीं है, चलो चलते हैं।
दोनों सोचकर वहां से निकले। चलते रहे। रास्ते में उन्हें एक शेर दिखाई दिया। शेर को देखते ही सुंदर डर गया।
kittu, शेर आ रहा है, अब क्या?
डरो मत सुंदर, मैं तुम्हारे साथ हूँ ना।
वो बात नहीं kittu, वो इसी तरफ आ रहा है, जल्दी से कुछ करो।
शेर के नजदीक आते ही दोनों हवा में उड़ने लगे। शेर से बचते हुए दोनों हवा में इधर उधर उड़ने लगे। बहुत देर तक शेर को नचाकर दोनों दो पेड़ में बदल गए। शेर को कुछ समझ में नहीं आया कि क्या हो रहा है। धीरे से वहां से चली गई। पेड़ में बदले kittu और सुंदर फिर इंसान में बदल गए। दोनों हंसने लगे।
<laughs>
है, शेर को हमने अच्छी तरह से नचाया ना kittu?
देखा, पहले तुम कितना डर गए थे। मेरे शक्तियाँ ऐसे ही काम करती है। मैं तुम्हारा बाल भी बका नहीं होने दूंगा।
kittu, ये मेरा सौभाग्य है कि तुम मेरे दोस्त बने। अब और कितना दूर है kittu तुम्हारा निवास?
देखो, वो पहाड़ दिख रहा है ना, वही हमारा निवास है।
बहुत सुंदर है kittu, देखने में ही वो पहाड़ बहुत अद्भुत और विचित्र लग रहा है। चलो जल्दी चलते हैं।
थोड़ी दूर चलने के बाद पहाड़ के पास पहुंच गए।
बहुत सुंदर है। तुम्हारे बाकी दोस्त कहाँ हैं?
रुको रुको, इसके बाद तुम्हें उनसे ही मिलाऊंगा।
तो देखता हूँ, जल्दी बुलाओ।
दोस्त, सब जल्दी बाहर आओ, एक नए दोस्त से आपका परिचय करवाता हूँ।
पहाड़ के पीछे छुपा एक गुड़िए ने सिर बाहर रखकर देखा और बाकी गुड़ियों से ऐसा कहा।
दोस्तों, हमारे दोस्त ने किसी मानव को अपने साथ लाया है, वहाँ से हमें बुला रहा है, चलो चलते हैं।
पहाड़ में छिपे सभी गुड़िए उनके पास आए। उन सबको देखकर सुंदर चकित रह गया। गुड़िए भी सुंदर को अजीब से देखा। बहुत देर उन्हें देखने के बाद सुंदर को एक शंका हुई।
तुम लोग जमीन पर पैर क्यों नहीं रख रहे हो? तुम्हारे पग जमीन को क्यों नहीं छू रहे हैं?
वही नहीं सुंदर, मैं भी अपने पैर जमीन पर नहीं रख सकता। हमारे पग जमीन को नहीं छू सकते।
तुरंत उसने उसके पैर की ओर देखा।
सच में तुम्हारे पैर भी जमीन को नहीं छू रहे हैं, क्यों?
हम लोग दूसरे ग्रह से आए हैं ना, वहाँ का मौसम और यहाँ के मौसम में फर्क होता है, इसलिए हम जमीन को छू नहीं सकते।
बिना किसी आधार के गिर सकते हैं ना, लेकिन बिना गिरे कैसे संभव है?
वही हमारी विशेषता है सुंदर।
kittu, तुम अपने बारे में विस्तार से बताओ ना, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है।
तो ध्यान से सुनो, ये हमारा ग्रह नहीं है। यहाँ से 2000 प्रकाश वर्ष दूर एक ग्रह है। हम वहाँ बहुत खुश थे। हमें तो ये भी मालूम नहीं था कि धरती नामक कोई ग्रह भी है। अचानक एक दिन वहाँ के सभी साधन नष्ट हो गए। अकाल पड़ गया, ग्रहों में बदलाव आ गया, मौसम पूरी तरह से बदल गया। अचानक एक धूमकेतु आया और हमारे ग्रह पर पड़ा। वहाँ एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ। भाग्यवश हम बच गए। भगवान ने हमें बचा लिया। हमने मिलकर एक वाहन का निर्माण किया और यहाँ आ गए। यहाँ आने के बाद पता चला कि ये धरती है और यहाँ इंसान रहते हैं। किसी भी तरह अपनी जान बचाने के लिए सबसे छिपकर ऐसे पहाड़ों और गुफाओं में रहते हुए अपने शक्तियों का प्रयोग कर जी रहे हैं। फिर हमें एक दिन यहाँ से जाना होगा, लेकिन हमारा वाहन खराब हो गया।
बाप रे, इतनी बड़ी बात हो गई। सच में आप लोग बहुत भाग्यशाली हैं। उतने बड़े विस्फोट के बावजूद आप लोगों का बच जाना सच में एक चमत्कार है। फिर तुम हमारे गांव कैसे पहुंचे?
एक बार हम सब मिलकर आसपास देखने निकले। बहुत देर तक घूमकर सब जगहों को देखा।
अचानक मैं रास्ता भटक गया। बहुत देर तक अपने दोस्तों को ढूंढा, लेकिन वे दिखाई नहीं दिए। आखिर मैं तुम्हारे बगल वाले गांव गया। एक व्यापारी ने मुझे देखा। उसको शक ना हो जाए, इसलिए मैं बिना हिले डुले एक गुड़िया की तरह खड़ा रह गया। आखिर मैं खलील के द्वारा तुमसे भेंट हुई। पता नहीं क्यों तुम मुझे अच्छे दोस्त लगे, इसलिए तुम्हारे पास आ गया।
तो वैसा हुआ था। अच्छा हुआ तुम फिर अपने दोस्तों से मिल पाए, मुझे बहुत खुशी हुई।
अपने दोस्तों से मिलकर मुझे भी बहुत खुशी हुई।
सब लोग खुश होकर हंसने लगे।